जय महाकाल दोस्तों, मेरा नाम है दीप्ति और आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बहुत सारे लोगों की डिमांड पर ये वीडियो लेकर आई हूँ। बहुत सारे लोगों ने मुझे मैसेज करके, कमेंट करके पूछा है कि कौन से ज़रूरी नियम होते हैं, ज़रूरी चीज़ें होती हैं जो पूजा के मंदिर में हमें करनी चाहिए, रखनी चाहिए। तो वही आज ये चार चीज़ें जो कि हमें पूजा के मंदिर में ज़रूर रखना चाहिए, वो चीज़ों के बारे में आज आप लोग एक्सप्लेन करने वाली हूँ कि क्यों रखना चाहिए और वो चीज़ें कौन सी हैं। तो ये वीडियो बहुत ही यूज़फुल होने वाला है आपके घर के वास्तु के लिए और आपके घर की सुख शांति समृद्धि के लिए। तो ये पूरा वीडियो ज़रूर देखेगा और अगर ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। ये बिल्कुल फ्री है, मुफ्त है। बहुत ही अच्छी अच्छी यूज़फुल जानकारी के लिए, आपके घर के लिए, आपके जीवन के लिए मैं लेकर आती हूँ। तो चलिए हमारे वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात आती है हमारे अपने घर के मंदिर में हमेशा प्रतिदिन बहुत अच्छी तरीके से नियम से पूजा, प्रार्थना, आरती, भोग, प्रसाद ये सब चीज़ें ज़रूर करना चाहिए, जिससे कि हमारे घर का जो वास्तु है वो हमेशा सुखमय रहे, पवित्र रहे और पॉजिटिव एनर्जी का संचार होता रहे। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ें होती हैं कि आप अपने घर में जब मंदिर में पूजा कर दें, जब उसमें आप एक पात्र में, एक छोटे से लोटे में या ग्लास में, किसी भी चीज़ में पानी यानी कि जल भरकर ज़रूर रखें हमेशा। मतलब दिन भर के लिए आपको वो पानी जल भर कर रखना है और फिर बाद में आप उसको किसी भी पेड़ पौधे में डाल सकते हैं। तो वो हम पानी क्यों भर कर रखते हैं, उसका भी कारण है कि जो आपके घर की जितनी भी नेगेटिव एनर्जी है, जो कि आपके घर में जितनी भी गलत जो प्रभाव चल रहे हैं, प्रवाह चल रहे हैं, वो वो पानी सोख लेता है और वो सारी जो बुरी चीज़ें हैं आपके घर से वो निकल जाती हैं और पॉजिटिव एनर्जी का संचार होता रहता है। तो ये जो पूजा है आपको हमेशा करना चाहिए, प्रतिदिन करना चाहिए, भगवान का ध्यान हमें हमेशा करते रहना चाहिए। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो, जो मंदिर में चीज़ें होती हैं, सबसे पहले आपको दिख ही रहा होगा मेरे मंदिर में आ, मोर का जो पंख होता है, मोर पंख हमेशा हमें रखना चाहिए। अगर हो सके तो आपको मोर पंख जोड़े में रखना चाहिए, जैसे कि दो है, पाँच है, सात है, तो बहुत अच्छा होता है। नहीं है तो आप जो कान्हा जी हैं, आप देख रहे होंगे कान्हा जी की भी पगड़ी पर एक मैंने मोर का पंख लगाया हुआ है, क्योंकि जो कान्हा जी होते हैं, कान्हा जी को मोर का पंख बहुत प्रिय होता है। और अगर जिस घर में मोर का पंख होता है उस घर में कभी भी लड़ाई झगड़े या गलत बातों का प्रचार प्रसार ये सब चीज़ें नहीं होती हैं। उनके घर में हमेशा प्यार और अपनापन और बहुत अच्छा अच्छा सब कुछ होता है। दूसरी चीज़ है कि आपको घर के मंदिर में बांसुरी जरूर रखना चाहिए। ये जी आप देख रहे होंगे गोपाल जी के हाथ में बांसुरी है। बांसुरी जी, बांसुरी जो होती है वो राधा जी का प्रतीक होती है और वो उनका एक साथी है।
तो जिस तरीके से आप अपने गोपाल जी को सजा के संवार के रखते हैं, उस तरीके से आपको बांसुरी को भी बहुत प्यार से साफ कर कर गोपाल जी के साथ ही रखना चाहिए। तीसरी चीज आती है आपको शंख। शंख घर में, आपके मंदिर में जरूर होना चाहिए। क्यों? क्योंकि वो एक विष्णु भगवान का प्रतीक है, लक्ष्मी माता का प्रतीक है। जिस घर में शंख की पूजा होती है, शंख को त्योहारों पे बजाया जाता है और साफ कर कर उसमें पानी भरकर हर अपने घर के कोनों में छिड़का जाता है, उस घर में कभी भी कोई भी नेगेटिव एनर्जी आ ही नहीं सकती। और माँ लक्ष्मी का उस घर पर बहुत ज़्यादा आशीर्वाद रहता है। माँ लक्ष्मी का उस घर में वास हो जाता है जिस घर में शंख की पूजा होती है, क्योंकि शंख जो होता है वो भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का प्रतीक होता है। और शंख की जो ध्वनि होती है, जब आप बजाते हैं उसको, तो आपके घर से नेगेटिव एनर्जी कोसों दूर भाग जाती है। कभी भी आपके घर पर कोई भी बुरी बलाएं आ ही नहीं सकती। अगर आपके घर में शंख बजता है, शंख की ध्वनि बजती है, तो उससे आपके घर में पॉजिटिव एनर्जी का संचार होता है और आपके सारे काम बनने लगते हैं, सभी कुछ अच्छी तरीके से होने लगता है। और अब बारी आती है चौथी चीज की। तो चौथी चीज है गरुड़ देव। गरुड़ देव क्या होते हैं? जो कि हम घंटी बजाते हैं, वो गरुड़ देवता है। गरुड़ देवता को आपने पहले भी सुना होगा कि गरुड़ देवता का बहुत ज़्यादा महत्व रोल उन्होंने निभाया था जब जब सीता जी का हरण हुआ था और उन्होंने राम जी को बताया था। इसीलिए हम अपने घर में जो घंटी लगाते हैं, गरुड़ देवता की बजाते हैं, उससे हमारे घर से नेगेटिव एनर्जी कोसों दूर भाग जाती है उस ध्वनि से। और इस तरीके से वो हमारे घर पर हमेशा आशीर्वाद बनाए रखते हैं, हमेशा उसको देखते रहते हैं, संवारते रहते हैं। इसलिए घर के मंदिर में ये चार चीज़ें जरूर होना चाहिए। मोर का पंख बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, मोर का पंख हमेशा रखना चाहिए। और दूसरी चीज़ होती है हमारा शंख, शंख हमें ज़रूर रखना चाहिए। और तीसरी चीज़ होती है बांसुरी, चौथी और चौथी चीज़ होती है गरुड़ देवता। और एक चीज़ और होती है, अगर हो आपके घर में तो बहुत ही अच्छा रहेगा, वो मैं भी आपको बताऊंगी। तो ये जो चीज़ें हैं, अगर आप अपने घर में मंदिर में रखते हैं तो आप बिना कुछ करे ही भगवान का आशीर्वाद प्राप्त कर लेंगे और कोई भी आपसे भूल चूक नहीं हो सकती। अगर आप इन चीज़ों की भी पूजा करते हैं साथ में, तो अगर कोई भूल चूक होती भी होगी तो वो भी टल जाएगी छोटे रूप में। लेकिन आपको ये चीज़ें अपने घर के मंदिर में ज़रूर रखना चाहिए। घर की पूजा बहुत व्यवस्थित करना चाहिए। और विष्णु भगवान का ये जो प्रतीक है, ये शंख, ये आपको हमेशा अपने घर पर इनकी पूजा करती रहना चाहिए। लाल कपड़े के ऊपर रखेंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, शुभ रहेगा। लाल कपड़े पर रखना बहुत अच्छा होता है। इसके अंदर चावल भरकर भी रखते हैं कुछ लोग, सुख शांति और समृद्धि का प्रतीक होता है। और कुछ लोग पानी भर कर रखते हैं, जल भर कर रखते हैं। शंख हमेशा दक्षिण मुखी रखना चाहिए घर में गृहस्थ लोगों को। अगर आपको ये पूरा वीडियो देखना तो वो मेरे चैनल पर डला हुआ है, आप सर्च कर सकते हैं यूट्यूब पर ऑल अबाउट शंख के नाम से, तो मेरे आपको चैनल मिल जाएगा। और यहाँ पर जो पांचवी चीज़ मैंने बताई थी आपको कौन सी चीज़ होनी चाहिए, ये ऑप्शनल है लेकिन हो बहुत अच्छा रहेगा। शिव जी का प्रतीक होता है डमरू। अगर आप डमरू प्रतिदिन आप या फिर कुछ दिनों में ही, सप्ताह में 2-3 दिन भी अगर आप डमरू बजाते हैं अपने घर में, तो हमेशा आपके घर में शिव जी का वास रहता है, शिव जी का आशीर्वाद बना रहता है और आपके सारे काम बहुत अच्छी तरीके से होने लगते हैं। तो गरुड़ देवता जी को, डमरू को और मोर के पंख को और हमारे शंख को, ये जरूर ये चीज़ें आप अपने घर पर रखें। आप अगर नहीं है आपके पास तो आप ज़रूर उसको खरीद के लाइए, अच्छी शॉप से लाइए जिससे कि आपको धातु की चीज़ें मिले। जैसे कि जो गरुड़ देवता जी हैं वो धातु के लेना चाहिए, पीतल के, ब्रास के, तो बहुत अच्छा होता है। इनकी पूजा नियमित तौर पर करें। सबसे पहले इन्हीं को आप जल अभिषेक करें, इन्हीं को जल चढ़ाएं। और सबसे एक चीज़ और मैं आपको समझाना चाहती हूँ, बताना चाहती हूँ, जो घंटा होता है, जो बड़ी वाले घंटे आते हैं, ये घर पर कभी भी ना लगाएं, भूल कर भी घर में ना लगाएं। ये जो होते हैं वो मंदिर में आप दान कर सकते हैं, मंदिर में दे सकते हैं अगर आपके मन में इच्छा हो तो, क्योंकि ये जो चीज़ें होती हैं घर के लिए नहीं होती हैं, ये बाहर के लिए होती है, मंदिरों के लिए होती हैं, बड़ी चीज़ें हैं ये। तो इस, इस बात का विशेष ध्यान रखें। अगर आपको भगवान विष्णु का और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद चाहिए तो ये चीज़ें आपके घर में होना चाहिए और इसका विशेष असर पड़ता है, विशेष प्रभाव पड़ता है आपके जीवन पर। आपके जीवन में हमेशा सुख शांति समृद्धि रहे, मैं यही कामना करती हूँ। और आज का ये वीडियो अगर आपको थोड़ा सा अच्छा लगा हो तो ज़रूर ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप आपका बहुत बहुत धन्यवाद।